हालो फ्रेंड से एक वर्ड स्वागत है आप सभी कहा हमारी यूट्यूब चैनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको कुछ वर्ड बताने वाले हैं जिस वर्ड के साथ क्या यूज होता है और इससे कहने के आपको तीन से चाव मार्क्स आपको पक्के करांगे एक इस यूज तक पर खता है और चीअ को बीशी आज है और अच्छे मार्च आजए और अच्छे आजाए विदि उनके लिए बहुत अची बात है अगर बैंग की तयारी करते हैं और उनका जिनका अगर आई भी पेस के लख में इसकी तयारी करें उनके लिए भी कहिना के होगा आपको reflexive pronoun का यूज करना होगा ठीक कुछ केस है जिसके साथ हम नहीं करेंगे लेकिन हाँ यहां पर एक चीज को आप मान की चले कि इसके बाद जो भी होगा आपका reflexive pronoun का यूज करेंगे ठीक तो यहां पर ध्यां रखिए कि इस बात को इसका कुछ कंडिशन है दो कंडिशन है ठीक है दो कंडिशन इसके साथ अपलाई होगा जैसे की संटेस आपका अब एक्टिव वाइस में होना चाहिए ठीक एक्टिव वाइस में होना चाहिए और इसके बाद कोई object नहीं आता हो अगर object आया है तब नहीं होगा लेकिन अगर object नहीं है तब आप इसके साथ reflexive pronoun का नहीं हैं इसके सकते हैं चलिए आपको यहाँ पर एक एक एक्जांपल लेकर आपको बताते हैं जैसे यहां पर देखें कि he has reconciled to the demand of his mother-in-law तो देखें लिकांसाइल के बारे में हम आपको बताए से कि बिकांसाइल के बाद क्या होगा आपका रिफ्लेक्सिप पर्णाउन होगा तो रिकंसाइल के बाद यहां पर आपको करना क्या होगा ही है यहां पर इसके लिए यहां पर ही के लिए यहां पर क्या यूज करना होगा तो यहां पर इसके लिए हम क्या करेंगे तो यहां पर इसके लिए हम क्या करेंगे तो यहां पर आपको सवाल पूछा जाएगा अगर वहां से सवाल आएगा हम से सवाल कौन किसने तो यहां पर तैसा है नहीं इसलिए हम यहां पर क्या करेंगे यहां पर आपको मैंने बता है उस वर्ड को आप नोट के लिएगा इसके बाद हमेशा ध्यार रखेंगे कि हम रफ्लेक्सिप परणावन का यूज करते हैं सिर्फ सर्थ यह है कि आप इसके बाद कोई अब्जेक्ट ना हो दूसरा कि एक्टिव वाइस में हो ठीक अब आगे यहां पे एहां पर होगा तो ध्यार की कि यहां पे हम यूस करांगे हम यूस करते हैं यहां पर द यूस करेंगे ठीक क्या करंगे himself का use करेंगे ठीक और यह हमेशा objective case के sense में होता है him ठीक है possessive case में नहीं आते हैं यहां पर इसलिए he का जो होगा कोई भी third person है उसके लिए him आता है objective case में तो वहाँ पर himself का use करेंगे ठीक अब यहांगे बढ़ते हैं देखते हैं कि जैसे कि you must apply to your studies if you want to succeed you must apply यहां पर एक वर्ड आया आपको apply ठीक तो apply वर्ड के बाद क्या होगा यहां पर फिर से आपको यूज करना हो लेकिन you के लिए क्या होगा यहां पर yourself का use करेंगे यहां पर यूज करेंगे ठीक यहां पर आपको यहां पर से क्या है तो उसके लिए भी यहां पर हिमसल करेंगे लेकिन अवेल एक वर्ड उसके बाद हम करेंगे यू मस्ट अप्लाई अप्लाई के बाद हम क्या बताएब भी आपका जो होगा रिफ्लेक्स पढ़ना होनों का और किसके अनुशार को यू के साथ यू के का क अब पोजिक्तव एंपश करते हैं यहां पर सकेंड खेटिग वर्ड और किसक पर्सक का यूद करते हैं नहीं नहीं था यहां नियुक्त था फिर था था थी यहां पर थर्ड ही आंग डी आप सकता है देए का तो यहां पर क्या हो औहल थे फिर यहां पर को मैं ने बता आ कि रिजाइन ठीक है और सोरी रिजाइन की बात यहां पर इंजुई ठीक है इंजव्य वलब विडिया यहां पर इनजव्य के बाद मैंने क्या मताया है कि फिर से यहां पर को अब्जिक्ट नहीं और यहां जो कि 3rd person ने और 3rd person का जो objective में होता है यहां पर हीं से तरह यह रहे तो यहां पर हम लोग करते हैं अब यहां पर आपको फस्परसन के बाद में बताते हैं परस्परसन और सेकंड पर्सन जो होगा जो परसन प्रनौन होगा ठीक है और थर्ट परसन परण होगा उसके साथ हम लोग ऑब्जेक्टिव के साथ हम लोग सेल्फ या सिल्फ लगाते तो सेल्फ जो होता है ठीक और यह जो सेल्फ होता है प्लूडल के लिए यूद होता है अब जैसे यहां पर फर्स्ट पर्सन में माई आवर होता है तो माई सेल्फ आवर सेल्फ होता है सेकंड पर्सन के बात करें यूर का यूर सेल्फ होता है यूर सेल्फ होता है ठीक है हिम का हिमसेल्फ होता है हर का हर सेल्फ होता है देम का दे तो थर्ट पर्शन में आप देख रहे हैं कि हमका हिमसेल्फ और ठीक तो रिफ्लेक्सिव परणौं क्या बनता है जतना भी होंगे यह जितने भी देख रहे हैं यहां पर थर्ट परसन का है ठीक है तो इससे हम लोग यूज करते हैं आप यहां पे कुछ वर्ड ऐसे जिसके सा नहीं करते हैं जैसे आप एक्जांपल देखें कि यूसुट कीप यूर्सेल्फ तो कीप के साथ मैंने बता है कि यूर्सेल्फ नहीं लगाईएगा यह अपने आप में सही है यूसुट कीप अवे फ्रॉम दे बैड बॉइस ठीक तो हम नहीं यूज करेंगे जैसे यहां पर कीप यूसुट कीप अंसर जो होगा यूसुट कीप अवे फ्रॉम दे बैड बॉइस तो किसे कीप अवे रहना वई तो बैड बॉइस से रहना है ठीक तो यहां तक बास समझ में आगे होगा तो आप इसका जरूर्स के लिएगा और जितने भी मैंने आपको पॉइंट बता और देखिए इसका जिक्र हो चुका तो जैसे इंजुआई का जिक्र हुआ इस वीडियो में आवेल का हुआ ठीक तो यहां पर कहिने की अप्लाई का हुआ इससे कुछ वर्ट का मैंने आपको बताया जिससे कि आप बेसक समझ सकें और अच्छे से बात को आप समझ कर और य अगर आपने समझ लिए तो आराम से वहां से आप मैक्सिम्म को कह सकते हैं किया ज्यादा लाग सकते हैं मिनिमम अप्टेन मास तो बिल्कुल आप पके कर सकते किसी बीग्जाम मिनिमम अगर जिसका जो एक्जाम में अगर पचीस या तीस कोशन का होता है इंग्लिस का जैसे सब्सक्राब करें सब्सक्राइब झाल झाल